आज Campus Front of India करनाटा के जानिप से एक स्ट्रेट वाइड प्रोटेस्ट कॉल फॉर किया गया वही कैम्पेन में आज हमने गुलबरगा में भी एक प्रोटेस्ट किया है 2019 में एक शक्स ने करनाटा का हाई कोड में एक रिट पेटिशन फाइल किया था कि आटी में राइट टो एजुकेशन में जो भी स्टुडेंट्स एड्मिशन लेते हैं उनको फ्री युनिफर्म्स प्रोवाइड करना था गौर्णमेंटी तरफ से तो हाई कोड ने गौर्णमेंट को यह ओडर दिया था कि येरली टू युनिफर्म स्टुडेंट को फ्री दे मगर हम देख रहे हैं यह साल जब 2021 में जब सकेंड जब युनिफर्म देने का था तो एजुकेशन डिपार्टमेंट टेंडर कॉल फॉर करता है वो टेंडर जब आता है तो सिर्फ क्लॉथ के लिए आता है हर साल जो युनिफर्म ता स्टीच होके देते थे मगर इस फार सिर्फ क्लॉथ आता है हम देखेंगे फिर एजुकेशन डिपार्टमेंट क्या करता है गवर्नमेंट के सेक्रेटरी को बजट जो आया है वो नाकाफी है बलके बताता है हलांकि वही बजट में हर साल दो युनिफर्म स्टीच होके दिये जाते थे और हम देखते हैं जो युनिफर्म स्टीच होके आते थे लोकल जो बिजनस हैं यह किरेट होता था जो इस साल हम देखेंगे सिर्फ क्लॉथ आ रहा है वो भी एक कॉर्परेट कमपनी से क्लॉथ रहे हैं तो जो employment था वह भी एक नहीं मिर रहा है और जो बच्चों को जो uniform मिलना था वो भी नहीं मिर रहा है और दूसे ज़्य ज़साज कर देखेंगे BC Może जो है एजूटेशन मिनिस्टर uniform बहुत जरूरी है uniform paeल कि नहला बनगे बता है और यहां पर वही सोड़ेंट गौर्णमेंट के जो पोस्ट है 545 वो पोस्ट में भी एक बड़ा एक स्कैम नजर आया है उसमें भी बीजेपी के लीडर दीव्या हागर की नामी एक लीडर उसमें उनका भी नाम है और कई लोग एरेस्ट भी हुए हैं यह गौर्णमेंट टैक्स के पैसे लोगों से लेकि लेकि लोगों का ही मैंडेट लेकि गौर्णमेंट बनाई है मगर एक कॉर्पेट के लिए काम कर रही है एक हेट पॉलिटिक्स कर रही है तो हमारी एक डिमांड है यह जो स्कैम्स आये हैं यह स्कैम्स को किलियर लिए एक इन्वेस्टिगेट किया जाए और जो भी यह स्कै जो युनिफर्म डिस्ट्रिबुशन का स्कैम सामने आया है उसके खिलाफ गुलवर का डीसे आफिस में कैमपस फरंट अप इंडिया की जानिब से एतजाज मुनज़म किया गया है यह वही बीसी नागेश है जिन्होंने कहा था कि जो मुस्लिम तालबात है उनने हिजाब पह जाएगी यह ऐसे लोग है जो अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए lang को चुपाने के लिए लोगों को मजब के नाम पर लडा रहे है लोगों में हिंडू- मुसलिम करके फूट गेट सियासत कर रहे हैं आपने चाहे बीजेपी की जितने भी लीडर से जितने भी इसके हम कुछ पिछले कुछ दिनों में सामने आए हैं इश्वर अप्पा का मसला आप ले दीजिए उनके 40% कमिशन को ले कर गे बीजेपी का जो सपोर्टर है जो कॉंट्रेक्टर है वो सु यूकिसन सेक्टर में मुनववर राना ने एक शेर कहा था मुझे याद आ रहा है कि तवाइफ की तरह अपनी गलतकारी के चहरे पर हुकूमत मंदिरों मस्जित का परदा डाल देती है अपने काले कर्तूद चुपाने के लिए अपने घोटाले चुपाने के लिए करोड़ जो एजुकेशन जैसे सेक्टर में गपला करता है जो इस्टुदेंस के मुस्तविल से खिलवार कर रहा है उसे कोई अखला की हाग नहीं पहुशता उसे कोई moral right नहीं है कि वो cabinet में बना रहे है अपने होदे पर बरकरार है हम यह डिमांड करते हैं कि बीसी नागेश को इस् अगिकात होने चाहिए और जो भी लोग इसमें मुलविस हैं उन्हें सक्त सक्त चजा होने चाहिए यह हम डिमांड करते हैं तैंक आज जो हमारा प्रोटेस्ट करने का मकसद यह है कि एक आर्टी से जो बच्चों को फ्री उनिफॉर्म्स जो है प्रवाइट करने का था यह टो जो है सही से कट से औरर आया था वो फॉलॉप करना था लेकिन यह जो फॉलॉप करने में नाकाम रही है गवर्मेंट और जो यह चीज है जुकेशन डिपार्टमेंट में आती यह जो निचे करते हैं यह चेनिक करोड ने 400 अट начал की लेकल करते हैं 91 करोट, 52 लैक रुपीज हमा को एक्स्ट्रा लग रहे हैं, किस बुनियाते बोले तो सिर्फ स्टिच करके ने दे रहें, ये लोग जो है सिर्फ और सिर्फ क्लाइट्स दे रहें, जो पहले जो क्लाइट्स बनके गवर्मेंट जो प्रवाइड करती दी क्लाइट्स, स्टिच करके 230 रुपीज में एक पेर आप लोगों को बच्चों को प्रवाइड कर दे थे, अब जो है 250 रुपीज, 20 रुपीज एक्स्ट्रा बढ़ा के, 250 रुपीज में सिर्फ कपडा प्रवाइड कर रहें, आप लोगों कोई सिलाला बोलके बच्चों को दे दे रहें, इसमें जो है सही से फॉलो नहीं हो रहा, इसमें जो है कहीं ना कहीं ये जो टेंडर पास कर रहे हैं, आज जो है ये टेंडर की सुनवाई है, जो 18 एपरेल 2020 है, आज यह टेंडर की सुनवई है इसलिए आज हम प्रोटेस्ट कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं ऑफिसर्स जो टेंडर पास कर रहे हैं इनको मिनिस्टर का सपोर्ट है क्यों है तो जो है इतने बड़े स्कैंस कितना निचे तरफ से गिर गजी तो इसी लिए हम आज प्रोटेस्ट कर रहे हैं, इनको मिनिस्टर्स का सपोर्ट है, इसलिए इतने बड़े स्कैंस, इतना बड़ा घोटाला हो रहा है, तो इसी के लिए हम बीसी नागेश हम रिजाइन करना बोलके हमारी डिमांड है